अब ऐसे ही थोड़ी ना boat इंडिया का number one audio product brand बन चुका है। बेस लवर्स के लिए आपको खूब बेस भर के ज़रूर से देता है, आपको नए नए फीचर्स ला के देता है। और यहाँ पे मेरे पास boat rockerz apex जिसके अंदर Dirac Virtuo का आपको सपोर्ट मिलता है, साथ ही साथ टच गेस्चर्स मिलता है। मतलब कोई आपने neckband ऐसा देखा है जिसकी प्राइसिंग सिर्फ़ तेरह सौ रुपए हो और उसके अंदर इतने सारे फीचर्स आपको मिले। तो सबसे पहले इनकी यार क्विक अनबॉक्सिंग कर ली जाए तो इस तरीके का आपको बॉक्स मिलेगा, साइड में कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह है, बैक में भी स्पेसिफिकेशन है। जल्दी से सील को ब्रेक करते हैं, बाहर निकालते हैं तो सबसे ऊपर ही हमारा neckband रखा हुआ मिलेगा। उसके साथ आपको कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल जाएगी, एक टाइप सी चार्जिंग केबल मिल जाती है एंड आपको यार यहाँ पे कुछ मैनुअल मिल जाएगी जिससे आप कंट्रोल्स वगैरह को समझ सकते हो। अब इनको तो काफी दिनों से यूज कर रहा हूँ और यूज करते करते एक चीज मेरे दिमाग में आती है कि I think neck band की सबसे मेन चीज होनी चाहिए जो कि है बिल्ड और डिजाइन, और इसके अंदर boat वालों ने बहुत ही सही काम किया है। अब इन boat rockerz apex की क्वालिटी एक नंबर की मिलती है, आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको पहन सकते हो अपने गले के अंदर क्योंकि वेट मैनेजमेंट बहुत ही बेहतरीन है, बिल्कुल भी फील नहीं होता है कि आपने गले में कुछ पहना हुआ है। 24 घंटे पहने रहो आपको कोई भी ज्यादा फील नहीं होगा। तो एक हल्का लाइट वेट वाला डिजाइन जो कि मैं सबसे ज्यादा प्रेफर करता हूं वो आपको इसके अंदर इजिली मिल जाएगा। बाकी आप देखोगे बैक में हल्का सा आपको थोड़ा सा पैटर्न वगैरह भी मिलता है जो कि दिखने में भी इसको लुक काफी अच्छा देता है। खासकर की जो वायर की क्वालिटी है काफी टफ मिलती है, तो इजिली आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए पहन सकते हो। और हाँ, ये मैग्नेटिक वाले हैं, यानी आपने इस तरीके से पहना, छोड़ा और मैग्नेटिकली ये अटैच हो जाते हैं। और ईयरबड्स आप देखोगे यहाँ पे मेटल केसिंग में आते हैं। अब इस neckband की साउंड क्वालिटी से पहले मैं आपको ना इसके टच गेस्चर्स के बारे में बताना चाहूंगा, जो कि I think यार इस प्राइस रेंज के अंदर boat he I think आपको वो डिलीवर कर रहा है। अभी टच कंट्रोल काफी मजेदार है, आप यहां से नीचे से अप करोगे तो वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगी, ऊपर से नीचे करोगे वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगी, तो नेक्स्ट ट्रैक में या प्रीवियस ट्रैक में आप जा सकते हो। उसके अलावा एक आपको मल्टी फंक्शन बटन मिलता है जिससे आप यहाँ पे यार इसको ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, कॉल को एक्सेप्ट कर सकते हो, डिक्लाइन कर सकते हो, बीस्ट मोड में जा सकते हो। उसी के अलावा आप इसमें डायरेक्ट साउंड के अंदर भी इसी मोड से जा पाओगे और साथ ही साथ इसके अंदर आपको वायरलेस असिस्टेंट का भी सपोर्ट मिल जाएगा। अब मेन चीज की बात कर लेते हैं जो कि है Dirac Virtuo. Dirac Virtuo क्या करता है ना कि आपकी जो साउंड क्वालिटी को है ना उसको और भी ज्यादा एनहेंस करके देता है। बेस लवर्स के लिए तो साउंड क्वालिटी ऑलरेडी मिल ही जाती है। ट्वेल्व एमएम के बड़े से डायनेमिक ड्राइवर्स मिल जाएंगे जो कि यार बहुत ही मस्त साउंड क्वालिटी को प्रोड्यूस करते हैं। अब जैसे ये Dirac Virtuo एनेबल होता है तो आप क्लियरली सुन पाओगे कि साउंड क्वालिटी यार बहुत ही बेहतरीन हो जाती है। बेस वहां पे रहता है थोड़ा सा कम हो जाता है, ट्रिपल्स बढ़ जाते हैं, मिड्स थोड़े से और बढ़ जाते हैं, तो सुनने में जो बैलेंस वाले साउंड इफेक्ट है वो निकल के आता है। एक तो आपको ये थ्री डी साउंड इफेक्ट का भी यहाँ पे इफेक्ट देता है कि पूरा लगता है कि आवाज गूंज रही है आपके कानों में। उसकी एक अच्छी चीज ये भी है ना क्योंकि इसकी फिटिंग काफी बेहतरीन है, कान के अंदर बहुत ही इजीली ये फिट हो जाता है, तो उससे और भी अच्छा यहाँ पे यार सराउंड साउंड का इफेक्ट आपके लिए यहाँ पे बना के देता है। ओवरऑल मैं कहूंगा साउंड क्वालिटी भाई एक नंबर की आपको इसके अंदर मिल जाएगी। और ये है इनके यार माइक क्वालिटी का टेस्ट। I think ये भी और बहुत ही सही से परफॉर्म कर रहा है क्योंकि इसके अंदर ईएनसी का सपोर्ट मिलता है, तो बैकग्राउंड की जो भी फालतू नॉइज है ना सभी को वो कैंसिल कर देता है, तो कॉलिंग के दौरान जो वॉइस की क्लैरिटी है ना बहुत ही सही निकल के आती है। बाकी आप जॉगिंग वगैरह करते हो, जिमिंग वगैरह में जाते हो तो इसको भी इजीली पहन सकते हो। एक तो मैंने बताया फिटिंग बहुत ही बेहतरीन रहती है, इजीली फिट हो जाता है। IPX4 की आपको स्प्लैश रेजिस्टेंट वाली रेटिंग भी मिल जाएगी। बाकी इसके अंदर बीस्ट मोड भी मिलता है जिससे आप गेमिंग कर सकते हो। 40 मिली की आपको लो लेटेंसी मिल जाएगी। इसके अलावा थर्टी आवर्स का बैटरी बैकअप भी मिल जाएगा और इनकी एसेप चार्जिंग से आप 10 मिनट में 10 आवर का बैटरी बैकअप भी ले पाओगे। और अच्छी चीज ये भी है कि ये टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। तो ओवरऑल अगर मैं कहूँ ना, बिल्ड के साथ जो साउंड क्वालिटी यहाँ पे ये प्रोड्यूस करता है एक नेक्स्ट लेवल वाली आपको मिलेगी। साथ ही साथ ये जो टच कंट्रोल वाले गेस्चर्स हैं इनको यूज करने में मैं कहूंगा बहुत ही ज्यादा एक प्रीमियम वाइब और फील जो आती है ना, नेक्स्ट लेवल वाली आपको देखने को मिलेगी। और अगर आप इंटरेस्टेड हो इन्हीं को बाई करने में, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्टली जाके आप वहीं से बाई कर सकते हो। किस तरीके लगा neckband जरूर से कमेंट सेक्शन में बताना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर किए बिना यार बिल्कुल भी कतई भी कहीं मत जाना।